पाँच मेर्ट का समय के ये इस चदन का ध्यान केंदित करना चाहते हैं मानिवर मानिवर हम महिलाएं आज बहुत बड़ी संख्या में संसर्ट के अंदर हैं और मैं खुद एक सामाने परिवार में जन्मली हूँ उसके बाद अपने पिताजी के संखर्सों के माध्यम से मैं एक राज्यतिक परिवार से जुड़ी हूँ मैं बहुत भली भात इस चीज का अहसास कर सकती हूँ मानिवर की महिलाओं पर चाहे वो सामाने परिवार की हो हमारे तमाम महापुर्सों ने भी महिलाओं के हक और सम्मान के लिए लड़ा है आज मानिवर में इसलिए आपके सामने खड़ी हुई हूँ कि कल जो सदन में हुआ है हमारे बीच की ही एक सांसर जो पीठा सी सभापती के रूप में बैठी थी मानिवर उन पर जो कमेंट किया गया है अज दोभिनी सब्द का जो प्रियोग किया गया है मानिवर उन्हों ने इस तीफे की बात की है हमें इस तीफे से नहीं मतलब है हमा चाहिए उन्हें माफे माणना होगा मानिवर आकर के सदन में माने वर उन्हें सदर्ण में आकर माफे मागना होगा तर उस पुर्जी का भी आपकी अउनुमती से मैं यह कहना चाहती हूँ महादे मेरे साथ वर्ष के संसधिय कारेकाल में आज तक किसी पुरुष ने इस प्रकार की किसी भी सदन में हिमाकत नहीं की यह विशे महिला का नहीं है इस सदन में और दूसरे सदन में भी कई पुर्षों ने अपने राजनेतिक सामाजिक कारेकाल में महिला के संरक्षन के लिए सम्मान के लिए आवाज उथाई हैं. Let us not reduce it to a women's problem. This is a blot on all legislators including men sir. This is not a house where men come in काकि किसी औरत की आखों में जाका जाए. And what was repugnant was that our leader stood in solidarity with the less. My appeal to you sir, irrespective of our political differences, the entire nation watched yesterday, कैसे ये सदन शर्मसार हुआ. इस सदन में बाच्चीत प्रिवलिज होती है. अगर महिला के साथ इस प्रकार की बत्तमीजी सदन के बाहर होती, तो वो पुलीस का संड़क्षन मांगती और उसे मिलता. Sexual Harassment at Workplace का बेल इसी सदन ने पास किया. और हम चुपचाप बैटकर महदे मुखदर्शक नहीं बन सकते. मंत्री के नाते नहीं, महिला सांसद के नाते नहीं, आज सांसद के नाते, पूरे सदन को मेरी अप्रील है. यह message भेजें, कि महिला चाहे किसी भी पक्षकी हो, इस सदन का privilege misuse नहीं होगा एक महिला का अप्मान करने के लिए. महदे, बाहर पुलीस का संड़क्षन है, यहां आपका है, मैं अपील करूंगी, इस सदन में political differences छोड़के, gender differences छोड़के, हमें एक स्वर में बोले, you cannot misbehave with a woman and get away with it, but just dramatizing it and say, मैं resign कर दूंगा, यह आपको गलग तैमी हुई है. यह बात, बात बड़ा, नहीं बीरोद करते हैं. अब लोग कोई बिरोद करने के लिए खारा नहीं हो, अब भी जो कुछ बोला है, जब यह बिश्या उठाता सर, तो मैं सदन में था सर, जिस तरह के ठाशा का प्रयोग किया, मैंने उसी समय आपत्ती किया, मानिये रमा जी, बहुत ही, सुल्जी हुई, आदड़े नेता हैं, महिना अपनी जग़ा पर हैं, और बहुत बरिश्ट हैं, वो सदन की कुर्सी पर हैं, और जैसे शब्दों का प्रयोग किया, वो इतने शर्मिंदगी बरेते, कि मैं उसको रिपीट नहीं कर सकता हूँ, या तो माफी मांगें, अत्वा उनको सदन से अंदर आने पर सस्पेंट किया जाएं, यह आप मांगते हैं, यह हमारी माफी, अदग जी, अदग जी, पहले आप बोलना सार, अदग जी, बात यह की सेर, हिंदुस्तान में जोग जोग हम महिला को मा की रुप से हम मानते हैं, सम्मान करते हैं, सदन के अंदर नहीं, सदन की बाहर कहीं भी, सारे दुनिया में कहीं भी अगर महिला को उपर कोई असन्मन होते हैं, कोई असभन होते हैं, तो हम हिंदुस्तान के कोई लोग, इसके समर्तन नहीं करते और इसको बिरोद करते, लेकिन सेर, यह जो इलजा मिया उठा जा रहे हैं, उस विशह में जिन लोग की छिलप ये स्विक्रदर्श किया जा रहे हैं, उन लोग की कोई बात हमें सुनने को नहीं मिलता है, लेकिन महिला, मेरे बात सुनने को दिजिये न, मेरे बात बोलने को, सर अटलिस्ट आइशुड़ भी हाड़, सर नहीं मैं किसी को समर्तन, मैं कोई आसवान आचरण को नहीं समर्तन करते हैं, मेरा कहिना यह है, जिन लोगों की खिलाप यह सिकाइट है, उन लोगों को क्या कहना है मुझे जान करी नहीं है, हम लोग कल इसको बिरुद हुए हैं, मैं किसी को समर्तन नहीं करते हैं, आप बीन बज़े हमें दोसरों मत करो, यह मैं कारून की बात करते हैं, मैं किसी को समर्तन नहीं, मैं कही किसी को यह रस्टन एकली नहीं करा हूँ मेरा कहना है सैर। आप सदन के सर्बस्चादिकारी हैं, हमरा प्रिविलेज कमीटी हैं, यह सारे कमीटी की विचल की दोरान जो निनने लिया जा एगा, हम सब उनसे चाय बात होंगे ये नहीं होर कुछ नहीं सर सर जयर वाटेबर सिटी वियानी जी में कहा है और सब महिला लोग जोने कहा है व्यर्ट फुट नाट भी any words or any conduct which amounts to any amount of insult to any woman no word about that महिला का सम्नान जोन जिसने नही the person who doesn't know how to pay respect to a woman possibly he doesn't know the culture of the country itself सर लक्षन जी जब चर्दव अरस राम लक्षन और सिता जब बनवास में थे लक्षमन जी तो लक्षमन जी कभी सिताग जी का मूग भी दर्सन नहीं किया पाय की तरफ दर्सन किया था पाय की तरफ दर्सन किया था कभी मूग का तरफ दर्सन नहीं किया कभी नहीं किया जो बोला जो जो हुआ अच्छ नहीं है इट है not only hurt the sentiment of the women it hurt the sentiment of everyone मेरा आम तो जानते है माता जी को देखा बाईन भी है जब लड़की आया तो हम पहचाना हम को मालू हुआ लड़की क्या है बेटी क्या है तो कोई बेटी को कोई बाईन को कोई बेटी करेया we are the last person to tolerate it whether by words or by conduct I stand here to condemn and I actually hang my head in shame today but the first time I am feeling that I come to this highest office of democracy which we call as the temple of democracy where one of my colleagues here we work for gender equality who has worked very hard she's had her challenges in our lives and this offensive language is just not accepted we have to show zero tolerance towards any subject it's a very shameful and if we don't correct it today generations ahead will follow bad values I think we set good examples of good culture and good values and the beginning starts with us so I urge sir for you to give very very strict instructions that no member be it a man or a woman should be insulted or offended with any language or any such personal comment we come here as professionals not as men and women so I condemn it and sir we expect that you will take very strict action and the house has to stand in one voice against this it doesn't matter whether you are sitting on this side or that side even the men are with us today we have to come out today and give one voice because this is voice for the women of India which we are very proud of thank you thank you this is a very bold this is a very strong which we want to see which we want to be what are said अभी जो चर्चा चल रही है वो बहुत ही सर्मनाक विशे पर हम लोग चर्चा कर ले हैं एक कोई भी वेक्ति कोई महिला माता अपने गर्ब में बच्चे को नौ महिना रखती है और उसके बाद उसको जन देती है और जब से हम पैदा होते हैं तब से हम आज तक महिलाओं का सम्मान और महिलाओं के प्रती जो मेरा रुख है उसके प्रती जागरुक रहने का काम करते हैं और यह तो प्रजात तंतर का मंदिल है यहां बैट के कोई अगर महिलाओं का आपमान करे महिलाओं के बारे में आपती जनक टिपनी करे यह कताई बरदास करने की लाइक नहीं है इसको कताई बरदास नहीं किया जा सकता है हम अध्यक्ष महादे अपनी पार्टी के तरफ से आपसे आगरा करेंगे कि आप सक्स सक्स कदम उठाइए ताकि भविस्ट में गोड़ी ऐसा साहस नहीं करें कि किसी महिला के बारे में अपमान जनक और आपती जनक टिपनी का तरफ़ाइए कल जिस तरीके से जो यहाँ पर वाक्य हुआ है मुझे लगता है जितनी महिला यहाँ पर बैठी है कोई अधिकार नहीं है हमारे पर कुछ भी बात करना कोई अपनी मां से ये बात नहीं कहेगा कि आप मेरी नजरों में देखकर बात कीजिए आप मेरे दिल में बैठी हो या बेहनों को नहीं बोलेगा तो मुझे लगता है कि सभी पुरुष यहाँ पर जितने भी है वो हमारे लिए बहुत जादा रिस्पेक्टेड है क्यूंकि आपके बिना हमारी जिन्दगी नहीं है तो इसका मतलब यह नहीं कि हम आप लोगों से कमजोर है अगर लडने की बात आएगी तो हर महिला यहाँ पर बैठे होए पक्ष अलोग होगा पाटी अलोग होगी हम सब एक होकर महिलाओं के प्रस्णों के लिए सब लड़ेंगे और इससे उन्हें आपने स्टिकली और उन्हें ने कहा बहुत अच्छे से क्या आप मेरी छोटी बहन लगती है अरे बहन के सामने अगर जुक जाते तो भाई कभी छोटा नहीं होता भाई और बढ़ा हो जाता तो भाई ने अगर जुक के दो शब्द बात कर लिए होते और सौरी बोलते तो शायद आज वो बहुत जादा बड़े हो जाते तो मैं हमारी कोई भी महला ही है इस कदन में वेटी हूँ तो मुझे लगता ने कोई भी इस चीज़ को सपोर्ट करेगी इसके विरोथ में हमेशा रहेगी फिर पार्टी is non matter, it is just a female supporter because हम भग भुँखिल से लोगोह को जा भी मुखिल घर जाद़ ने यहां हे तो थे शायद लगता ने को एंकि शुक्ता है I just want to tell one little thing that when I first came in this parliament everybody respected me, everybody welcomed me with open hearts and that was what I was learning but yesterday when I was present here and I had been called the youngest MP this that but all I want to say that sir this is a learning process and what happened yesterday that cannot be a part of my learning process which I as a woman am learning every day this cannot be apart from any political difference which we have we fight but this should be unanimous we should fight for it totally we nobody can stand in the parliament and tell a woman a speaker look into my eyes and talk right you might be very rhythmic in your couplets or anything but that's not a parliamentarian thing and I think you should come up with something like that which we all are looking forward all women right here are expecting something big from you right now thank you so much sir sir a woman whatever age she belongs to wherever she comes from and whatever post she holds and wherever she sits they continue to be insulted and even in this house of democracy women are continued to be insulted and made to feel small I condemn this this cannot go on and definitely bringing the reservation and bringing more women's reservation and bringing more women into this house will add to the strength of women and I'm sure we are with the government to support the bill when they bring it and it's unacceptable that somebody can incite a fellow parliamentarian like this and if the state of women inside this house is this then we can understand how these very same people will be treating women outside the parliament and what the state of affairs outside this house can be I condemn this again and I stand with the parliamentary member I don't know okay let's go let's go let's go let's go let's go let's go मानिये अजिक्ष महुदे कल जो इस सदन में हुआ उससे ये लोकतंद्र का मंदिर ये सदन ही शर्मसार नहीं हुआ है बलकि पूरा देश शर्मसार हुआ है और पूरे देश को इस बात की तकलीफ है कि हम जिस लोकतंद्र के मंदिर के प्रती इतनी आस्था रखते हैं वहां हमने कैसे नुमाइंदे चुनकर भेजे हैं और मुझे लगता है कि जिस कॉंसिट्वेंसी से हमारे मान्मिय सदसे जिनों ने ऐसी अशोबनिय टिपड़ी की है चुनकर आए होंगे आज उनके पूरे कॉंसिट्वेंसी के लोगों का सर शर्म से जुका होगा कि हमने कैसे व्यक्ति को यहां चुनकर भेजा है अमारी रमा देवी जी पार्लमेंट की लोग सबादी एक सीनियर मेंबर है एक सीनियर एंपी है और मैं जब उनको देखती हुआ जेच मौदे तो मुझे उनके अंदर अपनी मा का सब्सक्राइब नबर आता है और मैं आपसे आग्रे करती हूँ कि ऐसी घटनाओं को भविश्य में होने से रोकना है तो आपको कड़ी से कड़ी कारवाई करनी होगी पूरा सदन आप से मान करता है मैं मैला होने के नाम से आप आपसे मान कर रही हूँ अदेख जी इस मान में पर आप खामोश नहीं रह सकते है क्योंकि अगर ये बदन खामोश रहा तो उनके भी आधी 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 करने के लिए लोगतर का मंदिर और उसके आधी